राष्ट्रीय किकबॉक्सिंग चैंपियनशिप में बांडीपोरा ज़िला के एक नौजवान ने स्वर्ण पदक जीतकर राज्य ही नहीं बल्कि भारत का भी नाम रोशन किया है। हाल ही में बांडीपोरा के बीस वर्षीय विकास बशीर लोन ने खुदीराम केंद्र इंदौर स्टेडियम कोलकाता में world association of kickboxing organisation द्वारा आयोजित किकबॉक्सिंग टूर्नामेंट में स्वर्ण पदक जीता। आपको बता दें कि विकास बांडीपोरा के अष्टिंगू गांव का रहने वाला है जिसने बांडीपोरा के हैदर स्पोर्ट्स अकेडमी में कड़ा प्रशिक्षण कर चैंपियनशिप में अपने प्रतिद्वंद्वी को कड़ी टक्कर दी। विकास का कहना है कि हैदर स्पोर्ट्स अकेडमी के कोच और उसके परिवार के समर्थन से ही वह आज ये जीत हासिल कर पाया है।
ये शौक़ जो था मेरा, ये मेरा बचपन से था शौक़। जब मैं टेंथ क्लास में पढ़ता था उसी टाइम से मेरा ये शौक़ चढ़ गया कि मैं खेलने जाऊंगा, मार्शल आर्ट्स खेलूंगा। तो उस टाइम मेरे कोच थे मिस्टर हिफाजत सर एंड ये मुजफ्फर सर फ्रॉम नादियाल। उन्होंने मेरी बहुत बहुत मदद की, टीच किया मुझे, खेलने खिलाया मुझे। और जैसे जैसे मैं आगे बढ़ते गया उन्होंने मेरा हुनर देख के मुझे बोला कि आपको नेशनल्स में ज़रूरी जाना है। और नेशनल्स होने वाला था कोलकाता में। और जब हम कोलकाता में मतलब हमने मैंने फॉर्म शॉर्म भरा और गया कोलकाता नेशनल खेलने। फिर वहाँ पे मेरी फ़ाइट हो गई, पॉइंट फाइट लगी तीन तीन प्लेयर्स के साथ, तीन स्टेट्स के साथ। पहला स्टेट था सिक्किम सिक्किम और दूसरा था आंध्र प्रदेश, तीसरा था उत्तर प्रदेश। तीनों को मैंने हराया और गॉट गोल्ड मेडल माशाल्लाह। जब मेरी ना ना मेरी ना मेरा डर दूसरी फाइट में था, ना मेरा डर तीसरी फाइट में था। मेरा फाइट था एक ही जो मेरी होने वाली थी सिक्किम के साथ, क्योंकि वो खेलते भी अच्छा है और कद से भी थोड़े लंबे थे वो। थोड़ी घबराहट हो रही थी, लेकिन घर वालों का भी पूरा सपोर्ट रहा मेरा, फुल फुल सपोर्ट मेरा बाप करता था, मतलब फ़ोन करता था पहले ही कि फाइट होने वाली है तेरी, डरना मत, रिंग में उतरना है, दो चार यहीं से मारने हैं, दो चार खाने हैं और निकलना है।
आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पहले भी कई नौजवानों ने विभिन्न चैंपियनशिप में भाग लेकर राज्य के लिए पदक जीते हैं जिससे उन्होंने राज्य को गौरवान्वित किया है। कुछ समय पहले सात वर्ष की लड़की ताजम-उल-इस्लाम ने सबसे कम उम्र की विश्व किकबॉक्सिंग चैंपियनशिप बनकर इतिहास बनाया है और बांडीपोरा के हाशिम मंसूर ने मार्शल आर्ट्स में स्वर्ण पदक जीतकर विजेताओं में अपना नाम हासिल किया है। डिप्टी कमिश्नर डॉ चौधरी, ए डी सी बांडीपोरा ज़ाहूर अहमद मीर और पुलिस अधीक्षक शेख जुल्फिकार आजाद के अलावा अन्य अधिकारियों ने भी विकास को शुभकामनाएं दी और वह आशा करते हैं कि वह आने वाले समय में उच्च प्रतिभाओं पर अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन जारी रखेगा और देश के लिए और पुरस्कार जीतेगा। वहीं विकास के पिता का कहना है कि वह विकास की जीत से बहुत खुश हैं और उन्होंने हैदर स्पोर्ट्स अकेडमी के कोच का भी धन्यवाद किया।
मैं अप्रिशिएट करता हूँ अपने बेटे को कि इन्होंने नेशनल लेवल पे गोल्ड मेडल हासिल किया है वाको में, और तीन स्टेट्स के जो इसके अपोजिट में खेल रहे थे उनको शिकस्त देकर, मात देकर अपनी स्टेट को का नाम रोशन किया, अपने स्टेट के साथ साथ अपने देश का, मुल्क का नाम रोशन कर दिया। और जो इनकी जो ऑर्गेनाइजेशन थी इधर बांडीपोरा, डिस्ट्रिक्ट बांडीपोरा में, मैं उनको भी अप्रिशिएट करता हूँ और ऑर्गेनाइज़र को साथ साथ उनके कोच को भी मैं अप्रिशिएट करता हूँ, जिन्होंने विकास का भरपूर साथ देकर इसको वेस्ट बंगाल में पहुँचा कर वहाँ गोल्ड मेडल हासिल करने में पूरा मदद किया।
चलना है अगर वक्त से आगे, बदलना है अगर नजरिया, तो चलते रहिए बस वक्त के साथ। हम दिखाते हैं सबसे पहले, बेशक हो छोटी खबर या बड़ी। Waqt India, यही वक्त है।